जैनगर से मनिहारी जा रही जानकी एक्सप्रेस एक बड़े हाथसे का शिकार हो गई है आपको बता दी कि ट्रीन ट्रीज रफ्तार से जा रही थी और इसी दोरान जीसी भी मशीन से टकर होने के बाद जीसी मशीन पूरी तरीकी से छतिग्रस हो गई है और साथी साथ चालग घायल बताए चा रहे हैं हाला कि यात्रियों को कोई नुकसान नहीं हुआ है लेकन इन सब के बीच अभी उस रूट पर पूरी तरीकी से ट्रीनों के परेचालन को प्रतिबंधत कर दिया गया है इसके अलावा वहाँ पर क्या कुछ हुआ है पूरी खबर आपको विस्तार से बताते हैं जैनगर से मनिहारी जाने वाली जानकी एक्स्प्रेस बखरी ढाला के नस्दीक 10 नम्मर रेलवी गुम्टी पर हादसे का शिकार हो गई है इस रेल रूट पर बखरी ढाला के पास गुम्टी से गुजर रही एक जैसीबी से तेज रफटार ट्रीन की टकर हो गई हालाकि हादसे में किसी के मौत की सूचना नहीं है लेकिन जैसीबी का चाला गंभीर रूप से घायल हो गया है हादसे के बाद मौके पर अस्थानी लोगों की भीड जमा हो गई चैन और जैसीबी के बीच टकर इतनी जोरदार थी कि भारी भर कम मशीन भी छती ग्रस्त हो गई है वहीं हादसे के बाद रूट पर चैनों की आवजा ही भाद्यत हो गई है बताएगे चारा है कि समस्तिपुर खगडिया रेल खंड के बखरे ढाले के पास दस नमबर रेल गुम्टी पर यह दुरगटना होई अस्थानी लोगों के अनुसार जिस वक्त जानकी अक्स्प्रेस गुजर रही थी उस समय दस नमबर रेलवे गुम्टी का फाटक खुला हुआ था जहां से पोकलेन पार कर रही थी इसी दोरां दूसरी तरफ से तीज रफ्तार में जानकी एक्सप्रेस वहां पर पहुँच गई अचानक ट्रीन के आने से पोकलेन चालब को समभालने का मौका नहीं मिला और हाथ सा हो गया इदर रेल खन पर ट्रीन दुरगटना के खबर मिलते ही समस्तिपूर रेल मंडल के अधिकारी घटना अस्तल के लिए रवाना हो गए है कुछ देर के लिए इस रूट पर ट्रीनों के संचालन को बाधत किया गया है स्थानी लोग ट्रीन के आने के समय गुम्टी के खुला होने को लेकर चर्चा कर रहे है लोगों के बीच ये सवार है कि आखर जब ट्रीन आ रही थी तो उस समय दस नम्मर गुम्टी का गीट आखर क्यों खुला था झालन के खुला है